नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel kirtiman future classes में। आज हम सीखेंगे कि रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे करते हैं। जैसे हमने पहला रासायनिक समीकरण लिया है H2 में हम जब Cl2 से अभिक्रिया कराते हैं तो HCl बन जाता है। रासायनिक समीकरण के दो भाग होते हैं। पहला भाग होता है अभिकारक, यानी जो अभिक्रिया में भाग लेता है वह क्या कहलाता है? अभिकारक। तो ये देखिए, ये हमारा अभिक्रिया में भाग ले रहा है तो ये क्या हो जाएगा? अभिकारक। अभिक्रिया कराने पर जो बनता है वो क्या कहलाता है? उत्पाद। अभिक्रिया में उत्पन्न पदार्थ क्या कहलाता है? उत्पाद। देखिए H2 और Cl2 ने जब अभिक्रिया की तो उत्पाद में क्या बनाया? HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो हमें यहाँ परमाणुओं की संख्या को बराबर करना है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। ये हमारा क्या होगा? लेफ्ट हैंड साइड और ये क्या होगा? Right hand side. इसमें हमें परमाणुओं की संख्या को बराबर करना होगा। आप बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। चलिए जैसे हम इसको करते हैं तो क्या हो जाएगा? देखिए H के कितने परमाणु हुए यहाँ पर? दो परमाणु हैं, तो H के दो परमाणु हो गए। और Cl के कितने परमाणु हैं? Cl के दो परमाणु हैं। यहाँ कितना है? दो, तो Cl के दो परमाणु हो गए। ये क्या है? लेफ्ट हैंड साइड है और ये क्या है हमारा? Right hand side, right hand side. तो और राइट हैंड साइड में देखेंगे H के कितने परमाणु हैं। यहाँ देखिए कुछ नहीं है तो एक माना जाएगा। H के कितने परमाणु हो गए? एक हो गए। और Cl के कितने परमाणु हैं? कुछ नहीं है तो एक है। तो यहाँ से Cl के कितने परमाणु हो गए? एक। और एक क्या है? एक साथ है HCl यानी ग्रुप में है। अब देखिए यहाँ H के कितने परमाणु है? लेफ्ट हैंड साइड में दो परमाणु है, लेकिन यहाँ H के कितने परमाणु है? एक परमाणु है। और यहाँ देखिए Cl के कितने परमाणु है? लेफ्ट हैंड साइड में दो, लेकिन यहाँ Cl के कितने परमाणु हैं? एक परमाणु है। हमें परमाणुओं की संख्या को बराबर करना होता है लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में। तो हम राइट हैंड साइड में किस संख्या का गुणा कर दें कि क्या हो जाए, लेफ्ट हैंड साइड के बराबर हो जाए। हमें लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को बराबर करने के लिए किसी भी संख्या से गुणा अथवा भाग दिया जा सकता है। तो चलिए देखिए यहाँ अगर हम दो से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, H के भी दो परमाणु हो जाएंगे और Cl के भी दो परमाणु हो जाएंगे। देखिए यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में H के दो परमाणु, राइट हैंड साइड में भी H के दो परमाणु हो गए, Cl के कितने दो परमाणु, लेफ्ट हैंड साइड में राइट हैंड में Cl के कितने परमाणु हो गए, दो परमाणु। ये परमाणुओं की संख्या बराबर कब हुई? जब हम राइट हैंड साइड में दो से गुणा किए हैं। अब हमने जिससे गुणा किया है उसको हम इसमें रख देंगे, बस वही क्या हो जाएगा, संतुलित समीकरण।
हमारा संतुलित समीकरण क्या हो जाएगा, H two plus C L two अपक्रिया कराने पर हमारा क्या हो जाएगा। देखिए हमने इस ग्रुप में एच सी एल के ग्रुप में हमने किससे गुणा किया, दो से गुणा किया। दो से गुणा करने पर ही लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड के परमाणुओं की संख्या बराबर हुई, तो हम जिससे गुणा किए थे वही हम यहाँ लिख देंगे। यानी हमने दो से गुणा किया था तो दो हो गया, किसमें गुणा किया था एच सी एल में, तो एच सी एल हम लिख देंगे। यही क्या हो गया, एक समीकरण संतुलित समीकरण हो गया। उम्मीद करते हैं आप पहला बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। चलिए फिर लेते हैं नेक्स्ट। तो जैसे हमने दूसरा लिया है, दूसरा क्या है, A L plus H C L मिलकर क्या बन जाते हैं, एल्युमिनियम क्लोराइड प्लस हाइड्रोजन बन जाते हैं। एल्युमिनियम की जब हम अपक्रिया एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से कराते हैं तो aluminium chloride plus H two हमारा हाइड्रोजन बन जाता है। तो चलिए इसको करेंगे संतुलित, तो हमारा क्या हो जाएगा, देखिए बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। ए एल के कितने परमाणु हैं, यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, देखिए यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, तो हमारा ए एल का कितना परमाणु हो गया, ए एल का हमारा एक परमाणु हो गया, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। और यहाँ देखिए एच के कितने परमाणु हैं, एक परमाणु है, यहाँ एच के एक परमाणु है तो एच के कितने हो गए, एक परमाणु हो गए। और सी एल के कितने परमाणु है, एक परमाणु है। यहाँ देखिए सी एल के एक परमाणु में है और ये क्या है, ग्रुप में, यानी एक साथ में एच सी एल एक साथ में है। ये हमारा क्या है, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड है, ये हमारा क्या है, राइट हैंड साइड। चलिए देखिए यहाँ ए एल के कितने परमाणु हैं, ए एल यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, ए एल के हमारे एक परमाणु हो गया। और सी एल के कितने परमाणु हैं, सी एल के तीन परमाणु हैं। और एच टू के, एच के कितने परमाणु हैं, दो परमाणु हैं। यहाँ देखिए एक ग्रुप में है, A L C L three एक साथ है यानी ग्रुप में है, और एच के कितने परमाणु हैं, दो परमाणु हैं। ये हो गया। अब हमको करना है संतुलित। देखिए बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। देखिए ए एल के यहाँ कितने परमाणु है, लेफ्ट हैंड साइड में एक, और यहाँ भी राइट हैंड साइड में ए एल के कितने परमाणु हैं, एक। और देखिए राइट हैंड साइड में सी एल के कितने परमाणु हैं, तीन, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में सी एल के कितने परमाणु हैं, एक। हमको तीन बनाना है। देखिए left hand right hand side में तीन परमाणु है, हमको लेफ्ट हैंड साइड में भी तीन परमाणु बनाना है सी एल का, तो हम क्या करेंगे, तीन से गुणा कर देंगे तो दोनों में गुणा होगा। एच के कितने परमाणु हो गए, तीन, और सी एल के कितने परमाणु हो गए, तीन हो गया। आप बिल्कुल आसानी से यहाँ तक समझ गए होंगे। चलिए देखिए यहाँ एच के कितने परमाणु है, राइट हैंड साइड में दो, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में कितने परमाणु है, तीन परमाणु है। तो हम क्या करेंगे, इसको भी हम तीन बनाएंगे। तीन कैसे बनेगा, देखिए अगर हम इसमें गुणा कर देते हैं तीन से, तीन से गुणा कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, छह परमाणु हो जाएगा।
और हम यहाँ अगर हम दो से गुणा कर देते हैं तो ये भी कितना हो जाएगा हमारा, छह परमाणु हो जाएगा। तीन परमाणु था, दो से हमने गुणा किया, क्या हो गया, छह परमाणु हो गया। और इसमें भी दो से गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, तीन दूना छह परमाणु इसका भी हो गया। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में H के कितने परमाणु, सिक्स, और राइट हैंड साइड में H के कितने परमाणु हो गए, सिक्स परमाणु हो गए। और लेफ्ट हैंड साइड में Cl के कितने परमाणु है, छह परमाणु है, और राइट हैंड साइड में Cl के कितने परमाणु है, तीन। तो हमें लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड करना है, तो अगर हम इसमें दो से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, Al के दो परमाणु हो गए और Cl के कितने परमाणु हो जाएंगे, छः। देखिए आप बिल्कुल आसानी से यहाँ तक समझ गए होंगे। दो से हमने इसलिए गुणा किया क्योंकि यहाँ देखिए लेफ्ट हैंड साइड में Cl के कितने परमाणु हैं, छः परमाणु हैं, लेकिन राइट हैंड साइड में तीन परमाणु थे। अगर हम दो से गुणा कर देंगे तो ये भी क्या हो जाएगा, छः परमाणु हो गया। यहाँ देखिए Al के कितने परमाणु हो गए, दो परमाणु, लेकिन यहाँ इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड में Al के कितने परमाणु है, एक परमाणु। तो हम इसमें भी क्या कर देंगे, दो से गुणा कर देंगे तो ए कितना हो जाएगा, Al के भी दो परमाणु हो गए। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। अब मिलाइए, देखिए Al के कितने परमाणु, दो परमाणु, लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में Al के कितने परमाणु हो गए, दो परमाणु हो गए। H के कितने परमाणु है, लेफ्ट हैंड साइड में छह परमाणु और राइट हैंड साइड में H के कितने परमाणु हो गए, छह परमाणु। Cl के लेफ्ट हैंड साइड में छह परमाणु और राइट हैंड साइड में भी छह परमाणु। तो चलिए हमने जिस जिस का गुणा किया है उसको उसको हम यहाँ रख देंगे तो वही हमारा क्या हो जाएगा, संतुलित समीकरण। संतुलित समीकरण हमारा क्या हो जाएगा, देखिए Al में हमने किससे गुणा किया है, दो से गुणा किया है तो टू ए एल हो गया, प्लस एच सी एल में हमने किससे गुणा किया, दो तिहाई छः से गुणा किया है तो छः एच सी एल हो गया। अब क्रिया कराने पर हमारा क्या बना, ए एल में A L C L three में हमने किससे गुणा किया, दो से गुणा किया था, दो क्या हो गया, A L C L three plus H two में हमने किससे गुणा किया, तीन से गुणा किया तो थ्री एच टू हो गया। यही हमारा क्या हो गया, संतुलित समीकरण हो गया। उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। चलिए फिर लेते हैं तीसरा हमारा क्या दिया गया है। तो चलिए हमने जैसे नंबर तीसरा ले लिया। तीसरा क्या है, N A O H sodium hydroxide में जब सल्फ्यूरिक अम्ल की अवक्रिया कराते हैं तो सोडियम सल्फेट और जल बन जाता है। ये हमारा क्या है, लेफ्ट हैंड साइड, और ये क्या है, अभिकारक है। अभिकारक यानी जो अवक्रिया करेगा, और ये क्या है, उत्पाद है। अवक्रिया करने पर जो पदार्थ प्राप्त होगा वो क्या कहलाता है, उत्पाद। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड और ये हमारा राइट हैंड साइड। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। देखिए यहाँ Na के कितने परमाणु हैं, एक परमाणु है, तो चलिए लिखते हैं Na के कितने परमाणु हैं, Na के एक परमाणु, O के कितने परमाणु, यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, O के भी एक परमाणु हो गए, H के कितने परमाणु है, कुछ नहीं है तो यहाँ एक है तो एक परमाणु हो गए। ये क्या है, ग्रुप यानी एक साथ में है। और H के यहाँ कितने परमाणु है, दो परमाणु है, और S के कितने परमाणु है, यहाँ कुछ नहीं है तो एक माना जाएगा। S के कितने परमाणु है, एक परमाणु है, और O के कितने परमाणु है, चार परमाणु है। और एक क्या है, ग्रुप यानी एक साथ में है। इस तरफ राइट हैंड साइड में एन ए के कितने परमाणु हैं, दो परमाणु हैं, और एस के कितने परमाणु हैं, एक परमाणु है, कुछ नहीं है तो यहाँ एक है, एक परमाणु हो गया। ऑक्सीजन के कितने परमाणु हैं, चार परमाणु हैं, और ये क्या है, ग्रुप में है। और यहाँ एच के कितने परमाणु है, दो परमाणु, ओ के कितने परमाणु, कुछ नहीं तो एक परमाणु है, और ये क्या है, ग्रुप में। चलिए बिल्कुल आसानी से इसको करेंगे संतुलित, क्या हो जाएगा, देखिए एन ए के यहाँ कितने परमाणु हैं, एक परमाणु, यहाँ एन ए के कितने परमाणु हैं, दो परमाणु हैं। तो हम क्या करेंगे, left hand side right hand side को बराबर करने के लिए हम इसमें क्या कर देंगे, दो से गुणा कर देंगे, तो एन ए के दो परमाणु हो जाएंगे, ऑक्सीजन के भी दो परमाणु हो जाएंगे, इसमें गुणा कर देंगे, हाइड्रोजन के भी कितने परमाणु हो जाएंगे, दो परमाणु हो गए। यहाँ देखिए एन ए के दो परमाणु, यहाँ भी एन ए के दो परमाणु। ऑक्सीजन देखिए कितना है, यहाँ पर दो ऑक्सीजन यहाँ है, चार ऑक्सीजन यहाँ है, इस तरफ कितना हो गया छः ऑक्सीजन, और इस तरफ कितना है, यहाँ देखिए चार है और एक पाँच ऑक्सीजन है। अगर हम इसमें दो से गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये हमारा चार हाइड्रोजन हो गया और ये हमारा दो हो गया, ऑक्सीजन ये दो और चार मिलकर छः हो गए, और इस तरफ ऑक्सीजन दो और चार कितना हो गया, छः ऑक्सीजन हो गया। अब देखिए हमारा क्या हाइड्रोजन देखिए यहाँ कितना है, दो है और दो यानी चार है इस तरफ, इस तरफ भी हाइड्रोजन कितना है, यहाँ देखिए चार है, यहाँ देखिए सल्फर कितना है, एक है, और यहाँ भी सल्फर एक है, ऑक्सीजन भी हमारा बैलेंस हो गया। अब हमने जिस जिसका गुणा किया उसको हम रख देंगे, बिल्कुल वही हमारा क्या होगा, संतुलित समीकरण क्या हो जाएगा, हमारा संतुलित समीकरण हो जाएगा। इसमें हमने एन ए ओ एच में कितने से गुणा किया, दो से, तो क्या हो गया two N A O H plus H two S O four में किसी से गुणा किया, नहीं गुणा किया, तो क्या हो जाएगा H two S O four, और यहाँ क्या हो जाएगा N A two N A two S O four plus हमारा क्या हो जाएगा, देखिए एच टू ओ में हमने किससे गुणा किया, दो से, तो क्या हो गया टू एच टू ओ, यही क्या हो गया संतुलित समीकरण हो गया। उम्मीद करते हैं आप तीसरा भी समझ गए होंगे। चलिए फिर लेते हैं चौथा क्या दिया गया है। तो हमने जैसे चौथा लिया, चौथा क्या दिया गया है, F E plus H two O मिलकर क्या बना, F E three O four और प्लस एच टू, ये हमारा बन रहा है। तो हम इसको करेंगे संतुलित। ये हमारा क्या है, अभिकारक है, ये हमारा उत्पाद है, ये लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। यहाँ देखिए एफ ई के कितने परमाणु है, एक परमाणु है, तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, एफ ई के एक परमाणु, एच के कितने परमाणु है, दो परमाणु, ओ के कितने परमाणु है, एक परमाणु, और ये क्या है ग्रुप यानी एक साथ में है एच टू ओ। यहाँ देखिए एफ ई के कितने परमाणु है, तीन परमाणु है, एफ ई के तीन परमाणु, और ओ के कितने परमाणु है, चार परमाणु, ये क्या है ग्रुप में, और एच के कितने परमाणु है, दो परमाणु। चलिए इसको करेंगे हम प्रूफ। देखिए यहाँ एफ ई कितना है, एक है, लेकिन यहाँ एफ ई कितना है, तीन है। तो हम क्या करेंगे, इसमें तीन से गुणा कर देंगे left hand side right hand side को बराबर करने के लिए, तो थ्री हो गया। अब देखिए एफ ई इधर भी थ्री है और इस तरफ भी थ्री है, राइट हैंड में भी थ्री है, लेफ्ट हैंड में भी थ्री है। देखिए यहाँ हाइड्रोजन कितना है, हाइड्रोजन यहाँ दो है और यहाँ भी दो है, ऑक्सीजन यहाँ एक है लेकिन इस तरफ कितना है, चार है। तो हम इसमें क्या कर देंगे, चार से गुणा कर देंगे तो हाइड्रोजन कितना हो जाएगा हमारा, आठ हो जाएगा और ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, चार हो गया। देखिए यहाँ हाइड्रोजन दो है लेकिन इस तरफ क्या है, हाइड्रोजन आठ है, तो हम इसमें क्या कर देंगे, चार से गुणा कर देंगे तो हाइड्रोजन भी क्या हो जाएगा, एट हो गया। अब देखिए क्या हो गया, एफ ई के तीन परमाणु लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में एफ ई के तीन परमाणु, और देखिए कि क्या हो गया, हाइड्रोजन के लेफ्ट हैंड साइड में आठ परमाणु, राइट हैंड साइड में भी आठ परमाणु हैं, और ऑक्सीजन के लेफ्ट हैंड साइड में चार परमाणु और ऑक्सीजन के राइट हैंड साइड में चार परमाणु। तो हमने जिससे जिसके गुणा किया उसको हम रख देंगे, तो थ्री एफ ई हो गया प्लस एच टू में ओ में कितना का गुणा किया, चार का, तो फोर एच टू ओ हो गया। और हमारा क्या हो गया, एफ ई में किसी का गुणा नहीं किया तो F E three O four हो गया, प्लस एच टू में हमने किससे गुणा किया, चार सौ, तो चार एच टू हो गया। यही क्या हो गया, संतुलित समीकरण हो गया। उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। एक हम दे देते हैं, आप उसको जरूर करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जैसे हम दे देते हैं C U two S plus O two मिलकर हमारा बन रहा है D copper oxide, C U two O plus S O two, ये हमारा बन रहा है। इसको आप संतुलित करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। समझ में आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आप इस चैनल पर मैथ से लेकर साइंस, chemistry, इंग्लिश सभी के वीडियो मिल जाएंगे, आप उसको देखें। उम्मीद करते हैं आपको इस रासायनिक समीकरण को संतुलित करना बिल्कुल आसानी से सीख गए होंगे। लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thanks for watching this video.